गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, देखिए इस वीडियो में हम जो आपकी एमएससी फर्स्ट ईयर का एक मैथ बनता है रियल analysis, इसकी फर्स्ट यूनिट में थर्ड नंबर थर्ड theorem करेंगे। इसमें आपकी इस फर्स्ट यूनिट में फर्स्ट सेक्शन में आपकी पाँच से सात theorem बनती है, बिल्कुल इजी है। अगर वो theorem कर लेंगे तो आपका फर्स्ट सेक्शन जो है कम्प्लीटली आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो बने रहिए मेरे साथ। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पे आपको बिल्कुल सारी की सारी theorem इजी मेथड से जो है प्रोवाइड होंगी। चलिए theorem नंबर थ्री करते हैं। अगर अभी तक आपने दो theorem नहीं की हैं तो वो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए या इधर आई के बटन पे मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां पे प्रेस करके पहले वो दो theorem देख लीजिए। Theorem नंबर थ्री है। चलिए इसकी स्टेटमेंट समझते हैं क्या कहता है, फिर इसका proof कर देंगे। देखिए क्या कहता है, अगर f क्या है, continuous है, f एक ऐसा continuous function है किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, और f किससे बिलोंग करता है, फैमिली of रीमान स्टिल्जे से बिलोंग करता है, ऑन उसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर if for a given एक ऐसा एप्सिलॉन एग्जिस्ट कर जाए वहां पे, then there exist partition P of A P, यानी कि एक एप्सिलॉन ऐसा चूज कर ले हम और वहां पे एग्जिस्ट कर जाए एक पार्टीशन P उसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, such that upper Riemann Stieltjes sum minus lower Riemann Stieltjes sum less than epsilon हो। क्योंकि ये theorem मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस theorem का यूज अगली थ्योरमों में बार बार होने वाला है। और एक इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है जो फर्स्ट ईयर में आपने जो है पढ़ी है, क्या, यूनिफॉर्म continuity डेफिनेशन, वो क्या होती है, वो उसी का यूज करके इस theorem का जो है proof करेंगे। चलिए करते हैं proof, हम स्टेटमेंट से ही उठा लेते हैं। देखिए क्या कहता है, f क्या है, continuous है ऑन ए बी, तो लिखेंगे proof में if f is continuous, continuous in A B, then f is continuous on close interval AB। भाई अगर f कोई function AB के अंदर continuous है तो f क्या होगा, continuous होगा उस क्लोज इंटरवल AB के अंदर। Then, then f is uniformly continuous.
in A B, तो एफ क्या होगा, यूनिफॉर्मली continuous होगा उसी इंटरवल ए बी के अंदर। लिखेंगे आगे by definition of uni uniform continuity. Uniform, uh, continuity की डेफिनेशन क्या कहती थी, लेट वहाँ पे एक ऐसा एप्सिलॉन बी चूजन बी गिवन, क्योंकि जो एप्सिलॉन है यहाँ पे गिवन है, गिवन एप्सिलॉन, लेट एप्सिलॉन एक ऐसा एप्सिलॉन जो है दिया गया है greater than zero be given and we choose, we choose एक ऐसा ईटा चूज करते हैं greater than zero such that epsilon is equal to eta, और जो ये ईटा की value है ये लास्ट में हम चूज करेंगे, चूज करेंगे। ये आप समझने के लिए लिख दिया है। जो ईटा है, हम जो ये ईटा है आपका, ये value ईटा है, हम लास्ट में इसको चूज करेंगे। भाई एप्सिलॉन की value ईटा जो लेंगे वो लास्ट में क्या चूज करने हैं। अब यहाँ से आगे ये जो है theorem स्टार्ट हो जाती है। देखिए मैं फिर समझा देता हूँ, अगर f continuous है ए बी के अंदर तो f जो function होगा वो क्या होगा, continuous होगा क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर। अगर f function close interval A B के अंदर continuous होगा तो क्या करेगा, तो f क्या होगा, uniformly continuous in A B, उसी क्लोज इंटरवल के अंदर क्या होगा, ये यूनिफॉर्मली continuous होगा। अगर ये यूनिफॉर्मली continuous होगा तो यूनिफॉर्मली continuity की एक डेफिनेशन थी जो आपने फर्स्ट ईयर में प-, जो है आपने जो है रीड की थी, वो यहाँ पे अप्लाई हो जाती है। तो वहाँ पे एक ऐसा गिवन एप्सिलॉन होगा ग्रेटर देन जीरो और हम एक ऐसा डेल्टा चूज कर लेंगे जिसके लिए epsilon is equal to delta होगा, जिसके लिए एप्सिलॉन is equal to जो है डेल्टा होगा, या epsilon is equal to eta कह सकते हैं इसको, ईटा ही है ये। एंड ईटा को हम लास्ट में जो value देंगे वो अपने पास से देंगे, वही value इसको सेटिस्फाई कर देगी और उससे हम proof कर पाएँगे कि upper Riemann Stieltjes sum minus lower Riemann Stieltjes sum less than epsilon होगा। और यहीं से ही आपको बिल्कुल माइंड में आ जाना चाहिए कि आप कौन सी डेफिनेशन जो है इस theorem पे लगाएँगे, यूनिफॉर्मली continuity की डेफिनेशन। और यूनिफॉर्मली continuity की डेफिनेशन में क्या होता है, एक ऐसा एप्सिलॉन गिवन होता है ग्रेटर देन जीरो और वहाँ पे एक ऐसा डेल्टा चूज करना है जो एप्सिलॉन इज इक्वल to जो है आपका ईटा हो, इसको डेल्टा बोल जाता हूँ, ये ईटा है, ठीक है, ये आप अपने माइंड में रखिएगा। चलिए इसका मेन proof करते हैं इसके आगे। ये तो आपको यहाँ तक गिवन था, ठीक है, अब इसका मेन proof देखिए क्या है। यूजिंग, अब यहाँ पे आप समझिएगा मैंने क्या किया है, एप्सिलॉन को ईटा के इक्वल जो है मान के चला हूं मैं। बाय लिखेंगे by definition of uni uniformly continuity. देखिए यूनिफॉर्मली continuity की डेफिनेशन क्या कहती है, गिवन, गिवन देखिए एप्सिलॉन को ईटा के इक्वल मानना था तो eta greater than zero, there exist, there exist वहां पे एक ऐसा, देखिए यहाँ पे ईटा माना है डेल्टा एग्जिस्ट कर जाएगा greater than zero such that, such that देखिएगा such that mod f of x minus f of x minus f of t less than eta, f of x minus f of t less than eta whenever, whenever x minus t का मोड लेस देन, देखिए ईटा हमने गिवन था less than delta, x minus t less than delta for all x t, for all x t जो है belongs to, belongs to close interval A B. देखिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। By definition of uniformly continuity given eta, देखिए हमने ईटा की value जो है लास्ट में चूज करेंगे और ईटा को एप्सिलॉन के इक्वल हमने जो है मानना है यहाँ पे। Eta greater than zero, there exist delta greater than zero such that f of x minus f of t less than eta whenever x minus t less than delta for all x t belongs to A B. I think so मैं यहां तक आपको समझा पाया। इसके बाद देखिए क्या करेंगे, इसके बाद क्या कहता है ये, हमने यहां तक तो इसको, अ, आपको बताया है। इसके बाद क्या बोलता है, एफ क्या है आपका यूनिफॉर्मली continuous है, और ये यूनिफॉर्मली continuous है किसके अंदर, क्लोज इंटरवल के अंदर हम लिख सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ तक तो हम कर चुके हैं, अब यहाँ पे इसके बाद देखिए एप्सिलॉन की तो बात यहाँ से खत्म हो गई। इसके बाद a partition P of A B, हम यहाँ से एक पार्टीशन पी लेते हैं किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर। Let we Take a partition, partition P on A B such that, किस प्रकार लेते हैं, delta X I less than delta X, X I less than delta for all, for all I is equal to 1 2 3 up to N. ठीक है, हमने इसके बाद क्या किया, लेट वी टेक एक ऐसा पार्टीशन पी लिया है किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर such that delta X I जो डिस्टेंस है वो लेस देन है डेल्टा से for all I belongs to 1 to N. I think so यहां तक मैं आपको जो है ये theorem, अ, समझा पाया। अब इसके बाद देखिए क्या है, f is continuous on A B. देखिए क्या है, जो आपका एफ function है वो continuous है ए बी के अंदर, हम लिखेंगे and f is continuous in A B. भाई एफ अगर continuous है ए बी के अंदर तो एफ क्या होगा, continuous होगा उस क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर। Then f is continuous in close interval A B के अंदर। अगर f close interval A B के अंदर continuous है तो एफ क्या होगा, bounded होगा। Then f is, F क्या होगा, bounded होगा। I think so यहां तक मैं आपको समझा पाया। मैं इसको रिमूव कर देता हूं। अगर एफ क्या है, bounded है, तो भाई ये अपने बॉन्ड को अटेन करेगा। इसमें एक least अपर बाउंड होगा, एक ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड होगा। Then, then f attain, then f attain its bound in it. तो एफ क्या करेगा, अटेन करेगा इट्स, इसके बॉन्ड किसके अंदर, इन इट, और वो क्या है, X I minus one X I के अंदर। ठीक है, इसके अंदर जो है एफ क्या करेगा, अपने बॉन्ड एक इंटरवल ले लेते हैं उसके अंदर अटेन करेगा। तो हम ले लेते हैं लेट, लेट मान के चलते हैं इसका least अपर बाउंड और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। ठीक है, least अपर बाउंड को मैं कैपिटल एम आई से डिनोट करता हूं, उसको मैं, अ, मान लेता हूं least अपर बाउंड जो आपका है उसको मैं मान लेता हूं एक्स एक्स डैश, ठीक है। एंड जो least अपर बाउंड को मैंने एक्स डैश माना है और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड को मैं स्मॉल एम आई से डिनोट करता हूं और उसको मान लेता हूं मैं टी डैश, ठीक है। ये least अपर बाउंड है, ये ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है, ठीक है। सच that, such that मैं लिखता हूं यहां पे x dash minus T dash, ये मैं यहां पे लिख देता हूं, such that x dash minus T dash का मोड लेस देन डेल्टा होगा, less than equal to delta होगा, या फिर इसको आप कह सकते हैं ये लेस देन इक्वल टू होगा X I minus X I minus one के मोड के, is less than, is less than delta, ठीक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर यहाँ पे ये नोटेशन दे दीजिए, क्योंकि एक्स डैश टी डैश क्या है, least अपर बाउंड और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है, उसका डिस्टेंस भी लेस देन डेल्टा होगा। I think so मैं यहाँ पे, यहाँ तक आपको समझा पाया। अब देखिए by definition of continuity, by definition of continuity, देखिए continuity की डेफिनेशन क्या कहती थी, अगर आपको कोई पॉइंट मिल जाए then, then लिख सकते हैं f of x dash minus f of T dash less than, less than eta. Eta क्यों लिया है, क्योंकि आपने वहां पे एक ऐसा चूज किया था डेल्टा और ईटा ग्रेटर देन, ये उल्टा हो गया उस theorem का ईटा। अब ईटा को हम ऐसा ही एप्सिलॉन में चूज कर लेंगे। अब देखिए कैसे है, बिल्कुल इजी theorem है। अब ये होने ही वाली है, यहाँ पे proof होने ही वाली है, आप समझ, आप समझ जाएंगे इसको, ठीक है। मैं ऊपर से ही कर देता हूं इसको। अब देखिए यहां से आप समझिएगा, जो ये equation आई है ये मोस्ट इंपोर्टेंट equation है, इसको equation नंबर 1 नाम दे दीजिए। अब देखिए इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, लिखेंगे multiply, multiplying equation first by, first by delta alpha i and using summation i one to n in both side of equation first. देखिए equation फर्स्ट को आप बोथ साइड मल्टीप्लाई कीजिए, summation I one to N ये क्या है एफ डैश एक्स, और यहाँ पे आप डेल्टा अल्फा आई यहाँ पे मोड है, इसकी जगह ये value रख दी। देखिए ये तो सेम है, बस इससे और इससे मल्टीप्लाई किया है इसको, माइनस यहाँ पे देखिए अब आप summation I one to N यहाँ पे एफ टी डैश, ठीक है, F T dash delta alpha i का मोड ये क्लोज हो गया यहाँ से, लेस देन ईटा इंटू इसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए summation I one to N, I one to N alpha alpha i, ठीक है। आई थिंक सो यहाँ तक मैं आपको समझा पाया। देखिए इस equation को आपने both side F x dash lambda alpha i और यहाँ पे F dash lambda alpha i से मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ भी। अब देखिए इसको कैसे करना है आपने, मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, आप समझिएगा। देखिए स्टूडेंट्स क्या है, इसको आप ले सकते हैं। देखिए इसको, ये क्या होता है, अपर रीमान स्टीलजे सम होता है। देखिए ये इसको आप लिख सकते हो U P F alpha minus, इसको क्या लिख सकते हैं, लोअर पी एफ अल्फा, इसको upper Riemann Stieltjes sum minus lower Riemann Stieltjes sum is less than. अब देखिए यहाँ पे ईटा की value कहा था ना चूज करेंगे, तो या, या तो इसको ऐसे ही लिख लीजिए या फिर इसको ऐसे लिख दीजिए eta alpha B minus alpha A, ये value होती है इसकी, इसको लिख सकते हैं। तो ईटा को चूज, चूज ईटा, जो ये एन है ना ये ईटा टाइप में याद रखना, ईटा को मैं चूज कर लेता हूँ epsilon by alpha B minus alpha A. देखिए अगर मैं ईटा को यहाँ पे रख दूं, क्या रखूंगा यहाँ पे, eta epsilon by alpha B minus alpha A, तो ये क्या करेगा इनटू ये ऊपर alpha B minus alpha A है। देखिए इससे ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये ईटा को चूज किया था एप्सिलॉन बाई, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा एप्सिलॉन। तो इसकी इस पूरे की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, इस पूरे की जगह मैं एप्सिलॉन लिख सकता हूँ, क्योंकि ईटा को मैंने क्या चूज कर लिया है, epsilon by alpha B minus alpha A. तो यहाँ से proof हो जाता है ये आपका कि upper Riemann Stieltjes sum minus lower Riemann Stieltjes sum less than epsilon होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है और theorem आपको समझ में आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि इससे मेरे को मोटिवेशन मिलेगा। देखिए बेनिफिट तो मेरा है इसमें, देखिए मैं ये नहीं कहता मेरा बेनिफिट नहीं है, बेनिफिट तो है, बट आपको भी तो मैं एक इजी वे से मैटर प्रोवाइड कर रहा हूँ ना, तो मेरी मेहनत के लिए प्लीज़ अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि इससे आपको बिल्कुल ज़्यादा ही बेनिफिट होने वाला है। Thank you for watching my video. आप देख रहे हैं Mohansirlecture01। Thank you.